दोस्तों, इस वीडियो में आप सीखेंगे कि कोई भी नंबर लिख के या फिर कोई भी फिगर्स लिख के आए हैं या कोई भी डेट लिख के आई है, वो डेट प्रॉपर है कि नहीं है या वो फिगर लिखे हुए हैं वो सही है कि नहीं लिखे हैं, उसमें ऐसा तो नहीं कि कोट करके लिखा हो और फिगर नहीं हो के वो टेक्स्ट हो। सिंपल सा जैसे मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ, यहाँ पे मैं यहाँ से लेके यहाँ तक का टोटल करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे टोटल ये बता रहा है ग्यारह ग्यारह हज़ार पाँच सौ, ये आप देखिए, ठीक है, ग्यारह हज़ार पाँच सौ दिखा रहा है। जबकि इसका टोटल आप करेंगे तो यहाँ पे टोटल आ रहा है इसका तीन दो पाँच पाँच दस छः सोलह पाँच सौ, सोलह पाँच सौ टोटल आ रहा है, जबकि यहाँ पे ग्यारह पाँच सौ दिखा रहा है। इसका मतलब ये हो कि कहीं ना कहीं यहाँ पे नंबर की जगह पे टेक्स्ट लिखा हुआ है। ये हमने पता किया तो यहाँ पे पता चल रहा है कि यहाँ पे पाँच हज़ार जो लिखा हुआ है वो इस तरह से टेक्स्ट फॉर्मेट में लिखा हुआ है, इसीलिए यहाँ पे इसका टोटल में पाँच हज़ार रुपये नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो इसी तरह से यहाँ पे डेट में भी मिस्टेक हो सकती है। डेट में मिस्टेक चेक करने के लिए मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। जैसे मैं इसको डेट में सोर्ट करता हूँ तो जो डेट लिखी हुई है मार्च महीने की है, इसको मैं सोर्ट कर देता हूँ एक बार आपको बताने के लिए। जैसे मैंने सोर्ट किया, आप यहाँ पर देखेंगे, इसलिए मैंने सीरियल नंबर लिखा हुआ था, इसके अंदर आप सात नंबर गायब है, नौ नंबर गायब है। तो सात नंबर नौ नंबर के अंदर डेट लिखी हुई नहीं थी, डेट प्रॉपर Number लिखे हुए नहीं थे, इसीलिए वो डेट नीचे चली गई है। आपको नीचे नहीं वेरीफाई करवा देता हूँ। देखिए सात नंबर नीचे आ गया क्योंकि यहाँ पे डेट डेट के फॉर्मेट में नहीं थी या नंबर के फॉर्मेट में नहीं थी। डेट हमेशा एक नंबर के फॉर्मेट में ही होती है, टेक्स्ट के फॉर्मेट में नहीं होती है। तो ये जो डेट लिखी हुई थी वो टेक्स्ट फॉर्मेट में लिखी हुई थी, इसीलिए सॉर्टिंग में नीचे चली गई है। इसको मैं वापस से बराबर कर ओके कर देता हूँ। तो अब ये सवाल ये आता है कि इतने बड़े डेटा के अंदर आप कैसे पता चलें कि वो नंबर सही लिखा हुआ है या डेट सही लिखी हुई है कि नहीं है। तो इस वीडियो में आपको मैं तीन तरीके से बताऊंगा कि आप उसको चेक कर सकते हैं कि वो नंबर है या टेक्स्ट लिखा हुआ है। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल है। वीडियो अच्छे लगे तो इसको लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और उसका भी आपको बेनिफिट मिलता रहे। सबसे पहले तरीका हम यूज़ करेंगे फॉर्मेट फॉर्मूला लगा के। तो सबसे पहले हम फॉर्मूला लगा के पता करेंगे कि वो नंबर है कि टेक्स्ट है। यहाँ पे हम फॉर्मूला लगाएंगे इक्वल टू istext, ये फॉर्मूला है। यहाँ चेक करेंगे, ब्रैकेट बंद करेंगे, ओके करेंगे, इसको नीचे तक कॉपी कर देंगे। अगर ये टेक्स्ट होगा तो ट्रू कहेगा, टेक्स्ट नहीं होगा तो इसको फॉल्स कहेगा, ठीक है। तो ये आपने पता किया है कि ये पाँच हज़ार लिखे हुए ट्रू, मतलब ये टेक्स्ट है। या नीचे भी ये जो लिखा हुआ है टू थाउजेंड, ये भी टेक्स्ट है, ये भी टेक्स्ट है। इस तरह से आपने पता किया। इसको दूसरे तरीके से is number से भी कर सकते हैं, इक्वल टू is number करेंगे, अगर नंबर होगा तो ट्रू करेगा, अदरवाइज इसको फॉल्स करेगा। इस तरह से देखिए ये नंबर है तो ट्रू कर रहा है, ये नंबर नहीं है तो उसको फॉल्स कर रहा है, ठीक है। डेट को भी इस तरह से चेक कर सकते हैं अपन, इक्वल टू isnumber, ये वाला सेल ले लीजिए आप, ब्रैकेट बंद करिए, ट्रू, ये देखिए ट्रू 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 आ रहा है, यहाँ पे देखिए फॉल्स आ रहा है, मतलब ये जो उन्नीस तारीख थी वो प्रॉपर डेट नहीं लिखी हुई थी, नंबर फॉर्मेट में नहीं लिखी हुई थी, इसलिए यहाँ पे फॉल्स आ रहा है। अब आपको ये ट्रू फॉल्स में ढूंढना नहीं पड़ेगा फॉल्स कहाँ लिखा, ट्रू कहाँ लिखा हुआ। इसके लिए अब इस फंक्शन के अंदर हम इफ़ एक कंडीशन लगा देंगे या इफ़ फॉर्मूला वो लगा देंगे। इफ़ टेक्स्ट अगर है तो यहाँ पे लिखे इन्वर्टेड कोमा के अंदर टेक्स्ट, अदरवाइज इसको ब्लैंक कर देवे। ये फॉर्मूला लगाया अपन ने कि अगर टेक्स्ट है तो टेक्स्ट लिखे, अदरवाइज ब्लैंक कर देवे। इसको नीचे तो कॉपी कर देंगे तो आपको यहाँ पे पता चलेगा कि कौन कौन से के अंदर टेक्स्ट लिख के आया है और बाकी में नंबर प्रॉपर लिख के आया है। अब हम दूसरे तरीके की बात करेंगे। इसमें जहाँ जहाँ भी आपको चेक करना है वो आपने रेंज सेलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद में आपको होम टैब के अंदर कंडीशन फॉर्मेटिंग में जाना है। कंडीशनल फॉर्मेटिंग में आपको न्यू रूल में जाना है और न्यू रूल में अगर जाएंगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा use a formula to determine which cell is format. आपको इसको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको फॉर्मूला लिखना है जो हमने वहाँ लिखा था, equal to istext, bracket चालू करना है और आपको ये जो पहला जो है वो आपको लेना है और इसमें ब्रैकेट बंद करना है और इसके अंदर जो डॉलर लिखा हुआ है थ्री के पहले उसको आपको यहाँ से हटा देना है, क्योंकि पूरे आपको नीचे तक इसको चेक करवाना है। कंडीशन ओके होती है तो इसको आपको फॉर्मेट का कलर देना है, मतलब हाईलाइट करवाना है। तो हाईलाइट करने के लिए हम फिल्म में जाएंगे और यहाँ पे इसको येलो हाईलाइट करवा देते हैं, ओके करते हैं, ओके करते हैं। जैसे आप कंडीशन फॉर्मेटिंग लगाएंगे आपको यहाँ पे आंसर मिल जाएगा कि इन सेल के अंदर नंबर नहीं लिखे हुए हैं, जो भी नंबर लिखे हुए हैं वो टेक्स्ट फॉर्मेट में लिखे हुए हैं। इस तरह से कंडीशन फॉर्मेटिंग से आप चेक करवा सकते हैं कि वो नंबर है या टेक्स्ट है। तीसरा जो तरीका बताने वाला हूँ उसके अंदर भी आपको रेंज पहले सेलेक्ट कर लेने की है, जिस रेंज में भी आपको चेक करना है। इसके बाद में आपको या तो एफ फाइव करना है या कंट्रोल जी करना है। एफ फाइव भी कर सकते हैं, कंट्रोल जी भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कंट्रोल जी कर रहा हूँ। जैसे कंट्रोल जी करेंगे एक यहाँ पे एक विंडो खुल जाएगी। इस विंडो के अंदर आपको यहाँ पे स्पेशल में जाना है। स्पेशल में जाएंगे तो आपको फिर से दूसरी विंडो खुलेगी। इसके अंदर आपको यहाँ पे कंस्टेंट में आपको टिक करना है। कंस्टेंट में टिक करेंगे तो आपको यहाँ पे चार ऑप्शन मिल जाएंगे कि आपको चेक क्या चेक करवाना है, नंबर, टेक्स्ट, लॉजिकल, एरर। तो आपको अगर टेक्स्ट चेक करवाना है तो आपको टेक्स्ट में टिक रखिए, बाकी को हटा दीजिए, ओके करिए। आपको यहाँ पे वो हाईलाइट होके आ जाएगा कि कहाँ कहाँ पे आपका टेक्स्ट है। इसको आप कलर कर दीजिए, ठीक है। तो आपको यहाँ पता चला कि आपने इस इस जगह पे नंबर जो है टेक्स्ट में लिखा। आप यहाँ चेक कर सकते हैं, जैसे पाँच सात उन्नीस यहाँ भी आपने चेक करवा दिया, यहाँ पे फॉल्स लिखा हुआ था कि नंबर नहीं है, टेक्स्ट का टू आ रहा है, मतलब कि आपका यहाँ पे फॉर्मेट सही नहीं लिखा। तो इस तरह से भी आप कंट्रोल जी करके स्पेशल में जाके भी आप चेक करवा सकते हैं, आप कंडीशन फॉर्मेटिंग में जाके चेक करवा सकते हैं, ईच टेक्स्ट फॉर्मूला या ईच नंबर फॉर्मूला से भी आप चेक करवा सकते हैं। मुझे उम्मीद है वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक शेयर कमेंट कीजिए। अभी तो अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे, उसका भी आपको बेनिफिट मिलता रहे। Thank you.